Hello everyone, welcome back to my YouTube channel JKSSB exams. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे और मज़े में होंगे। तो टॉप 1000 MCQ सीरीज़ को कंटिन्यू रखते हुए आज हम इस सीरीज़ पर एक और वीडियो करने जा रहे हैं और आज के वीडियो में आपको art and culture of Jammu and Kashmir इस पर आज आपको सेकंड वीडियो मिलेगा। इसका एक और वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में टॉप 1000 वाली प्लेलिस्ट आप चेक कर लेना, वहां से आप वो वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में इस वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर लेना। तो चलो हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। Which festival among the following is known as Herath among Kashmiri Pandits? आपको यहाँ से बताना है कि इनमें से किस फेस्टिवल को कश्मीरी पंडित्स हेरथ के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन है नवरोज़, हेमिस फेस्टिवल, शिवरात्रि, दुसेरा। आपको यहाँ से बताना है कि हेरथ किस फेस्टिवल का नाम है जो कश्मीरी पंडित्स उसको इस नाम से जानते हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number C, that is Shivratri. Shivratri को हेरथ भी कहा जाता है। तो अगर हम शिवरात्रि की बात करेंगे, ये क्या डिनोट करता है? It denotes the wedding of Parvati with Shiva. ये जो गॉडेस पार्वती थी उसकी वेडिंग ये डिनोट करता है विद लॉर्ड शिवा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number C. Next question देखते हैं। Which festival among the following is celebrated on the tenth day of Tibetan lunar month? आपको यहां से बताना है कि इनमें से कौन सा फेस्टिवल कब मनाया जाता है tenth day of the Tibetan lunar month. Option है Losar, Hemis, Dosmoche, Sindhu Darshan. Tenth day of Tibetan lunar month में कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number B, that is Hemis festival. ये लद्दाख में मनाया जाता है। अगर हम हेमिस फेस्टिवल की बात करेंगे, ये क्या, ये क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? It is celebrate to commemorate the birth of Guru Padmasambhava. Question ये भी आ सकता है, which festival is celebrate to commemorate the birth of Guru Padma, तो वो कौन सा फेस्टिवल है? That is Hemis festival. Next question पे आते हैं। तो अगर हम इस फेस्टिवल की बात करेंगे, ये थ्री डे फेस्टिवल होता है और ये कब स्टार्ट होता है? नाइन्थ जून को ये स्टार्ट होता है और एलेवेंथ जून को ये खत्म होता है। Which dance is performed by males of Watal tribe in Jammu and Kashmir? आपको यहां से बताना है कि इनमें से कौन सा डांस कौन परफॉर्म करते हैं males of Watal tribe in Jammu and Kashmir. Option है दुम्मल, रूप, बांड पत्थर, बच्चा नगमा।
तो मेल्स ऑफ वाटर ट्राइब ये कौन सा डांस परफॉर्म करते हैं? ये करते हैं दैट इज दुम्बल। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number A. Next question, Dosmochi or the festival of scapegoat is celebrated at which of the following places? Dosmochi या इसको फेस्टिवल ऑफ स्कैप गोट भी कहा जाता है कि ये आपको यहां से बताना है कि ये किस प्लेस पे सेलिब्रेट किया जाता है। ऑप्शन है लद्दाख, निशात बाग, बाहू फोर्ट, वैष्णो देवी। तो डोसमोची या फेस्टिवल ऑफ स्कैप गोट ये कहां पर सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है लद्दाख में। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number A. Next question, name the folk dance of Kashmir in which two groups of ladies facing each other with arms locked around one another's back singing alternately. Option है बचा नगमा, रूफ, वन वन, हिक्कत। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? Option number B, that is rope dance. Next question, name the dance that has been introduced into Kashmir from Afghanistan. आपको यहां से उस डांस का नाम बताना है जो कश्मीर में इंट्रोड्यूस हुआ है, कहां से? फ्रॉम अफगानिस्तान। ऑप्शन है हाफिज नगमा, बचा नगमा, हिक्कत, रूफ। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number B, that is Bacha Nagma. It has been introduced into Kashmir from Afghanistan. तो ये कब परफॉर्म किया जाता है? ये परफॉर्म किया जाता है at cultural gatherings and weddings. और इसको कौन परफॉर्म करता है? इसको सिर्फ बॉयज परफॉर्म करते हैं। Next question, in this folk dance of Kashmir nagara drum is beaten and surnai a kind of shehnai is blown, name the dance. इस फोक डांस में क्या होता है? नगारा जो ड्रम होता है उसको बीट किया जाता है और सुरनाई ये एक शहनाई होती है, इसको ब्लो किया जाता है। आपको इस डांस का नाम बताना है। ऑप्शन है लडीशा, बच्चा नगमा, बांड पत्थर, दुम्बेली। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर क्या आएगा? Option number D, that is Dumbeli. Next question, in which folk dance of Kashmir valley the dresses of the dancers look similar to that of Khatak dancers? आपको यहां से बताना है कि कश्मीर वैली के किस डांस में जो ड्रेसेस होते हैं डांसर्स के वो किस तरह से दिखते हैं दैट ऑफ खतक डांसर्स, जो खतक डांसर्स हैं उनके जैसे वो दिखते हैं। बांड पत्थर, बांड जशन, बचा नगमा, छम। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number C, that is Bacha Nagma. Next question, which dance is performed when the bride is about to leave her parental home? आपको यहां से बताना है कि कौन सा डांस परफॉर्म होता है जब जो दुल्हन होती है, जब वो अपने ससुराल की तरफ जाती है, पेरेंटल होम से को जब वो लीव करती है, उस टाइम कौन सा डांस परफॉर्म किया जाता है। हिक्कत, वोगी नचुन, वन वन, बच्चा नगमा।
तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number B, that is वोगी नचुन। ये परफॉर्म किया जाता है जब ब्राइड लीव करती है उसके पेरेंटल होम को। Next question, Pandit Bhajan Sopori is associated with. आपको यहां से बताना है जो भजन सोपोरी था वो किसके साथ एसोसिएट था? रबाब, सितार, तबला, संतूर। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, जो पंडित भजन सोपोरी था वो किसके साथ एसोसिएट था? वो एसोसिएट था संतूर के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following folk dance is mostly performed in the hilly areas of Jammu region? आपको इनमें से बताना है कि इनमें से कौन सा फोक डांस कहां पर परफॉर्म किया जाता है ज्यादातर hilly areas of Jammu region. Heran, Chham, Dumal, Hafiz Nagma. Folk dance which is performed in the hilly areas of Jammu region, आपको उस डांस का नाम बताना है। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number A, that is Heran. Next question, Jabru is a dance of which region among the following. आपको यहां से बताना है कि जबरू ये किस रीजन का फोक डांस है? जम्मू, कश्मीर, लद्दाख, पंजाब। तो जबरू ये कहां पर परफॉर्म किया जाता है? ये परफॉर्म किया जाता है लद्दाख में। Next question, Pashmina shawl is the world famous shawl and it is fabric it is extracted from. जो पश्मीना शॉल है ये वर्ल्ड का एक फेमस शॉल है। आपको यहां से बताना है जो इसका फैब्रिक होता है वो हम किससे एक्सट्रैक्ट करते हैं? Sheep, yak, goat, all of the above. तो पश्मीना शॉल ये हम किसके फैब्रिक से एक्सट्रैक्ट करते हैं? That is गोट। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number C. Next question, which song is very famous among the farmers of Kashmir region. आपको यहां से बताना है कि इनमें से कौन सा सॉन्ग फेमस है among the farmers of Kashmir region. Option है निंदबर्थ, लडिशा, सुरमा, जगारना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? That is option number A, Nindbath. It is famous among the farmers of Jammu and Kashmir. Next question, name the festival in which local people showcase their handicrafts, cuisines and culture. आपको उस फेस्टिवल का नाम बताना है जिसमें लोकल पीपल क्या शो करते हैं, उनके हैंडीक्राफ्ट्स, क्यूसाइंस और कल्चर। ऑप्शन है Gurez festival, Shikara festival, saffron festival, all of the above. तो किस फेस्टिवल में लोग शोकेस करते हैं हैंडीक्राफ्ट, क्यूसाइंस और culture? That is Gurez festival. इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number A. Next question, which among the following dance is known as labour dance. आपको यहां से बताना है कि इनमें से <clears throat> किस डांस को लेबर डांस के नाम से भी जाना जाता है? लेत्री, गवात्री, कीकली, हिक्कत। लेबर डांस तो ये किस डांस का नाम है? That is option number A, Letri. इसको लेबर डांस के नाम से भी जाना जाता है।
ये कब परफॉर्म किया जाता है? जब घास काटनी होती है तो लोगों को इनवाइट किया जाता है घास काटने के लिए, उस टाइम लेथरी डांस परफॉर्म किया जाता है। Next question, which among the following dances is performed on the occasion of Lohri festival? Lohri festival के टाइम कौन सा डांस परफॉर्म किया जाता है? Chhajja dance, Chhapra dance, Mandwa dance, Bihu dance. Lohri festival पर कौन सा डांस परफॉर्म किया जाता है, आपको उस डांस का नाम बताना है। तो लोहरी फेस्टिवल पर कौन सा डांस परफॉर्म किया जाता है? That is Chhajja dance. Next question, Hiran dance also known as deer dance is performed on the occasion of. Hiran dance जिसको डियर डांस के नाम से भी जाना जाता है, ये किस ओकेजन पर परफॉर्म किया जाता है? लोहरी, वैसाखी, नवरात्रि, पुष्कर फेयर। तो हिरन डांस ये कब परफॉर्म किया जाता है? It is performed at the time of Lohri festival. Video में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक भी कर लेना। Next question, which dance is performed in Kashmir by women wearing colourful pherans clothes with heavy embroidery? आपको यहां से बताना है कि कौन सा डांस कश्मीरी वुमेन परफॉर्म करती है, उसमें वो क्या करती है, कलरफुल फेरन्स वियर करते हैं और उसके साथ uh, जेवरात भी पहनते हैं। रूप, छजा डांस, हिरन, कुद। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? Option number A, that is Rouf. Next question, in which dance from form of Jammu and Kashmir a special instrument called santoor is played? आपको यहां से बताना है कि जम्मू एंड कश्मीर के किस डांस फॉर्म में एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट संतूर प्ले किया जाता है। रूप, छजा, हाफिजा डांस, कुद। तो संतूर ये किस डांस में परफॉर्म किया जाता है? That is Hafiza dance. इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number C. Next question, which folk dance is performed by women of Jammu region on the eve of groom's departure to his in-laws? आपको यहां से बताना है कि जम्मू रीजन में कौन सा फोक डांस परफॉर्म किया जाता है जब दूल्हा कहाँ किसकी तरफ जाता है, इन लॉज के हाउस की तरफ। ऑप्शन है दंदारस, सुरमा, कीकली, जगारना। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आएगा? Option number D, that is Jagarna. Next question, which festival among the following is known as festival of sacred dances? किस फेस्टिवल को sacred festival of sacred dances के नाम से जाना जाता है? चमेरी एंकॉक, तिहार, Losar, Baisakhi. Festival of sacred dances ये किस डांस का नाम है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number A, that is Chemiri Angkok.
Next question, Which festival is celebrated in Pampore town of Jammu and Kashmir during the month of November? Pampore town में कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है during the month of November? Diwali, Losar, saffron, tulip. सबको पता होगा जो पाम्पोर है ये किसके लिए फेमस है? ये फेमस है सेफ्रॉन के लिए। तो कौन सा फेस्टिवल यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? That is saffron festival. Question number 120 और ये लास्ट क्वेश्चन होगा इस वीडियो का। Which among the following was the first winner of Sahitya Akademi Award for Kashmiri language? आपको यहां से बताना था कि इनमें से कौन सा first winner of Sahitya Akademi Award for Kashmiri language है। जिंदा कौल, अब्दुल सत्तार आसी, मिर्जा आरिफ, रहमान राही। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा option number A, that is Zinda Kaul. तो फ्रेंड्स ये था video regarding art and culture of Jammu and Kashmir. ये इस सीरीज का सेकंड वीडियो था। पहला वीडियो आप टॉप 1000 वाली mcq सीरीज में चेकआउट कर लेना। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आप कमेंट्स में आप मेंशन कर लेना कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।